हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे आ, modi government का जो एक बड़ा फैसला केंद्रीय कर्मचारियों के लिए जो है नए साल से पहले आ सकता है। ऑलरेडी इसके ऊपर काम शुरू हो चुका है और किस तरीके से जो है केंद्रीय कर्मचारी जितने भी central government employees हैं उनके लिए बेनिफिशियल होगा, इस वीडियो में बात करेंगे। और साथ ही साथ आ, जो न्यूज़ की कटिंग है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, जिसमें कि इस फैसले के बारे में बताया गया है और क्या-क्या इसमें अभी तक प्रोग्रेस हुआ है उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों देख सकते हैं नरेंद्र modi government may bring up some more good news this new year for the central government employees. Central government employees के लिए कुछ और अच्छी खबर आ सकती है। As per several media reports, अगर मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो modi government may announce a hike in HRA, house rent allowance में हाइक मिल सकता है इन अर्ली जनवरी 2022। अभी एक रिपोर्ट पब्लिश हुई है लास्ट वीक, उसमें कहा गया है कि finance ministry has already initiated planning of increasing the HRA। जो फाइनेंस मिनिस्टर है ऑलरेडी इस पे काम शुरू कर चुके हैं और to move that is expected to benefit, और इसकी वजह से जो है 11.56 लाख एम्प्लॉयज़, और ख़ासकर अभी जो अपडेट आ रहा है जिसमें कि HRA जो है हाउस रेंट allowance जनवरी 2022 से बढ़ने जा रहा है, वो अभी जो इंडियन रेलवे में जो लोग हैं, एम्प्लॉयज़ हैं, जो उसमें काम कर रहे हैं उनके लिए है। और central move that is expected to benefit more than 11.56, 11.56 से ज़्यादा जो लाख लोग हैं उनको इस चीज़ से बेनिफिट होगा जो कि इंडियन रेलवे में काम कर रहे हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं एक अच्छा अपडेट है और जल्दी इस पे घोषणा भी हो सकती है। दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट जो कि, आ, HRA में इंक्रीज़ होने की बात की गई है, आ, केंद्रीय कर्मचारियों को, वो भी नए साल से पहले। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.